Let's talk about the solution for the most common problem in teenagers, acne vulgaris, also known as pimples. इससे पहले कि हम सॉल्यूशन की बात करें, हमें ये जानना ज़रूरी है कि प्रॉब्लम क्या है। 10 से 11 साल तक ह्यूमन बॉडी मेजरली सिर्फ लंबाई और चौड़ाई में बढ़ती है। 12 साल की उम्र के बाद बॉडी में वो चेंजेस आने लगते हैं जो सेक्सुअल मैच्योरेशन के लिए ज़रूरी होते हैं। इसी दौरान skin के नीचे की लेयर्स में मौजूद sebaceous glands and sweat glands ज़्यादा एक्टिव हो जाती हैं। सीबेशियस ग्लैंड सीबम प्रोड्यूस करती हैं, जो कि एक ऑयली सब्सटेंस है जो skin और हेयर को चिकना बनाता है, और स्वेट ग्लैंड्स पसीना प्रोड्यूस करती हैं। टीन एज में सीबेशियस ग्लैंड्स ओवर एक्टिव होने की वजह से सीबम ज़्यादा प्रोड्यूस होता है। डेड skin की वजह से skin के पोर्स जब बंद हो जाते हैं तो सीबम इन पोर्स में जमा होने लग जाता है। एनवायरनमेंट में प्रेजेंट बैक्टीरिया Acne बैसिलस इन पोर्स में डेवलप हो जाता है। ये ग्लैंड्स फूल कर white head and black heads में बदल जाती हैं और इन्फेक्शन की वजह से ये सिवियर Acne में बदल जाते हैं। Acne most commonly face, shoulders, neck, chest और बैक पर होते हैं। Acne का मोस्ट कॉमन कॉज है इम्बैलेंस्ड डाइट। अगर आपकी डाइट में स्पाइसी, स्वीट, ऑयली फूड शामिल हैं तो Acne होने का एक ये बड़ा रीजन है। पीसीओडी, पीसीओएस, स्ट्रेस, इंसोमनिया या किसी भी वजह से अगर आपकी मेंस्ट्रुअल साइकिल डिस्टर्ब हो रही है तो Acne होने का ये भी एक बड़ा रीज़न होता है। इसके अलावा poor hygiene, dandruff, constipation, UV rays से भी Acne हो जाते हैं। हिजामा या cupping therapy acne vulgaris का एक इफेक्टिव ट्रीटमेंट है। 0.5 mm पर एचजी प्रेशर के साथ ज़रूरत के हिसाब से 6 से 10 मिनट तक कुछ खास पॉइंट्स पर कप्स अप्लाई कर दिए जाते हैं। कप्स में वैक्यूम क्रिएट होने की वजह से skin के नीचे मौजूद गंदा और इन्फेक्टेड ब्लड और सीबम खींचकर सुपरफिशियल सरफेस पर जमा होने लग जाता है। अब इन पॉइंट्स से कप्स को हटाकर सर्जिकल ब्लेड से बहुत ही माइन्यूट और सुपरफिशियल कट्स लगाए जाते हैं। अब इन पॉइंट्स पर वापस सेम प्रेशर के साथ कप्स अप्लाई कर दिए जाते हैं। कप्स में वैक्यूम क्रिएट होने से skin के नीचे का गंदा, इन्फेक्टेड और हार्मफुल ब्लड खींच करके इन कप्स में जमा हो जाता है। अब इन कप्स को केयरफुली रिमूव कर दिया जाता है। इस तरह हिजामा करने से ब्लड क्लीन हो जाता है, antioxidant and anti inflammatory effects पैदा होता है, जो कि हीलिंग में हेल्प करता है। नए टिश्यूज बनने लगते हैं और Acne बहुत जल्द ही खत्म हो जाते हैं। हिजामा के साथ साथ कुछ हर्बल ब्लड प्यूरिफायर्स का भी यूज किया जाता है। हिजामा और हर्बल मेडिसिन के कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल Acne Vulgaris के इलाज में मिरेक्युलसली वर्क करता है। Acne Vulgaris से बचने के लिए कुछ बातों का ख्याल आपको रखना चाहिए। अपनी डाइट एंड न्यूट्रिशन का खास ख्याल रखें। Oily, spicy and sugar based food का इस्तेमाल कम से कम करें। फाइबर एंड वाटर इंटेक ज़्यादा कर दें। मौसम के फ्रूट्स ज़रूर लें। फिश खाएं, इसमें ओमेगा थ्री अच्छी क्वांटिटी में होता है और ये Acne Vulgaris के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है।
Acne हो जाए तो उन्हें टच ना करें, ऐसा करने से इन्फेक्शन स्प्रेड होगा और Acne सीवियर हो जाएंगे। Acne को स्क्वीज ना करें, ऐसा करने से आपके face पर स्कार्स रह जाएंगे। अपने फ़ोन की स्क्रीन को साफ रखें, इस पर आपकी टॉयलेट सीट से भी ज़्यादा बैक्टीरिया होते हैं। खुली हवा में रेगुलर एक्सरसाइज करें ताकि आपके सेल्स एंड टिश्यूज़ को अच्छे से ऑक्सीजन मिल सके। अपने पिलो कवर को हर दो से तीन दिन में चेंज करते रहें। इस बात का खास ख्याल रखें कि अपने डॉक्टर की सलाह के बिना कोई मेडिसिन ना लें। डॉक्टर आपकी कंडीशन देखकर ही आपको मेडिसिन प्रिस्क्राइब करेंगे। सेल्फ मेडिकेशन आपको ज़्यादा नुकसान दे सकता है, Acne और ज़्यादा सिवियर हो सकते हैं, आपकी Skin और ज़्यादा डैमेज हो सकती है, यहाँ तक कि इनफर्टिलिटी तक सेल्फ मेडिकेशन की वजह से पैदा हो सकती है। सेहत हज़ार नेमत है, अपनी सेहत का ख्याल रखें। शुक्रिया।